कपास और मूंगफली जैसी पारंपरिक नकदी फसलों की खेती करने वाले गुजरात के अमरेली जिले के देवलकी गांव के किसान संजयभाई डोबरिया पिछले चार साल से इजरायली खरेक यानी कि सूखे खजूर उगाते हैं। डोबरिया कहते हैं कि उन्हें कुछ नया करने का आइडिया एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी एंड मैनेजमेंट एजेंसी स्कीम प्रोग्राम में शामिल होने के बाद आया। इस प्रोग्राम का मकसद किसानों को खेती के ऐसे तरीके डेवलप करने में मदद करना है जो टिकाऊ हों।
और मैंने आठ साल पहले ये आत्मा आत्मा प्रोजेक्ट और बागायत विभाग की एक जो टूर लगी थी कच्छ के, वहाँ कच्छ में जाके मैंने देखा तो मैंने ये विचार किया कि मैंने भी ये इजराइल खारिक की खेती करके कुछ नया करूँ। और आठ साल पहले मैंने इजराइल खारिक का खेती का पौधा, खेती का निर्णय करके ये पौधा लगाया है 120 पौधा लगाया है।
डोबरिया का कहना है कि इजराइल खरेक की खेती की वजह से उनकी सालाना आमदनी बढ़कर लगभग 18 लाख रुपए तक पहुंच गई है।
एक पौधे में इस साल डेढ़ सौ किलो जैसा उत्पादन आएगा और पर केजी यहाँ सौ रुपये में बिक रहा है। उस हिसाब से सत्रह अठारह लाख रुपये का इस साल उत्पादन होगा। और इसमें टोटल खेती खेती खर्च बात करें तो इससे और इस साल दस लाख का मुनाफा होगा।
बागवानी विभाग के अधिकारियों के मुताबिक अमरेली जिले में दूसरी बागवानी फसलों के साथ इजरायली खरेक की खेती बढ़ी है और किसान बताते हैं कि बागवानी से वे ज्यादा खुशहाल हो गए हैं।
ગુજરાત સરકારના કૃષિ વિભાગ હેઠળ બાગાયત ખાતું છે ખેડૂતોને વિવિધ ફળપાકોના નવા વાવેતર માટે અને સહાય આપે છે. અને હાલમાં બાગાયત ખાતા દ્વારા વન પર્યાવરણ દિવસના પાંચ તારીખના કાર્યક્રમ બાદ ત્રણ માસ માટે આખા રાજ્યવ્યાપી ગ્રો મોર ફ્રૂટ ક્રોપ કરીને એક ઝુંબેશ ચલાવી છે. અને.
संजयभाई डोबरिया अपने गांव के किसानों के लिए मिसाल बन चुके हैं। वे उन्हें आमदनी को बढ़ाने का तरीका भी बता रहे हैं।